हेलो फ्रेंड्स, आप जॉब करते हैं बट आपकी और भी इनकम आ रही है, for example rental income, interest income, तो क्या आपको पता है आपके ऊपर ADVANCE TAX लायबल है? अगर आप ADVANCE TAX पे नहीं करते आपके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा। तो इस तरह से ADVANCE TAX से जुड़ी हुई सारी जितनी भी चीजें हैं कि कौन किसके ऊपर एप्लीकेबल है, कैसे हमें पे करना है, क्या Due Dates है, इस पर एक मैंने बहुत डिटेल में सीरीज, अ, तैयार करी है जिसे हमने तीन पार्ट में डिवाइड करा है। पार्ट वन में हम सीखेंगे कौन कौन लायबल है ADVANCE TAX पे करने के लिए, क्या Due Dates हैं और क्या इस पे लायबिलिटी Penalty लगती है अगर आप पे नहीं करते हैं। पार्ट टू में हम सीखेंगे ADVANCE TAX Calculator, कैसे हम इसे कैलकुलेट करना है। पार्ट थ्री में हम इसे कैसे पे करना है। तो इस तरह से जितनी भी सारी चीजें ADVANCE TAX से रिलेटेड वो मैं आपके लिए एक सीरीज के माध्यम से लाने जा रहा हूं। तो आज हमारा पार्ट वन है कि who is required to pay advance tax. तो बिना देरी करे एक बार फिर से स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट। तो माय डियर फ्रेंड्स, इसे हमने तीन पार्ट में डिवाइड करा है, who is required to pay, due dates, interest. आज हम ये वाली चीजें सीखने वाले हैं। इसमें हम समझेंगे कि हमारे ऊपर ये लगता है या नहीं लगता, Due Dates क्या हैं और अगर हम इसे पे नहीं करेंगे तो क्या इंटरेस्ट की लायबिलिटी है। ठीक है, तो आज हम पार्ट वन स्टार्ट करते हैं। Part one, who should pay advance tax, कौन पे करेगा, बहुत ध्यान से, salaried, freelancer and businesses. देखिए यहां पर लिखा है salaried, freelancer and businesses. If your total tax liability 10,000 or more in a financial year, you have to pay advance tax. Advance tax applies to all taxpayer. देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छी चीज बताइए कि अगर आपकी tax की लायबिलिटी 10,000 से ज्यादा बन रही है तो आपको ADVANCE TAX पे करना पड़ेगा। बट अगर आपका ऑलरेडी टीडीएस कट रहा है तो आपको ADVANCE TAX पे करने की जरूरत नहीं है। बट सेकंड केस में क्या हो सकता है कि आपकी सैलरी से इनकम हो, बहुत ध्यान से समझिए, सैलरी वालों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सैलरी से आपकी 15 लाख रुपीस की इनकम है और इस पर टीडीएस कट रहा है, ओके। लेकिन इसके अलावा आपकी इंटरेस्ट से इनकम है, इंटरेस्ट ऑन एफडीआर, इस पर टीडीएस जरूर कट रहा है, बट टीडीएस कट रहा है 10% से और आप आ रहे हैं 30% के स्लैब में। इट मीन्स जो 20% का जो गैप है इसे आपको ADVANCE TAX के माध्यम से जमा करना पड़ेगा। और हो सकता है रेंटल इनकम हो, रेंटल इनकम में टीडीएस भी ना कट रहा हो। तो इस तरह की जितनी भी इनकम है, देखिए सैलरी वाले के माइंड में कहीं ना कहीं ये रहता है कि मेरा टीडीएस कट रहा है और मुझे ADVANCE TAX नहीं पे करना है। तो दोस्तों ये गलत है। अगर आपको चेक करना होगा कि मेरी सैलरी के अलावा और जो इनकम है, मेरी ग्रॉस टोटल इनकम कितनी बन रही है और उसमें से टीडीएस लेस करने के बाद अगर आपकी 10,000 से ज़्यादा की लाइबिलिटी आती है तो आपको ADVANCE TAX पे करना है। तो आई थिंक ये वाला डाउट जितने भी सैलरी लोग हैं उनका क्लियर हो जाना चाहिए। आगे चलते हैं, सीनियर सिटीजन्स। देखिए सीनियर सिटीजन्स के लिए भी एक मतलब डाउट रहता है कि सीनियर सिटीजन को फ्री कर रखा है, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। सीनियर सिटीजन वो फ्री है, अ, 60 ईयर्स और more, don't run a business, जिनका कोई बिजनेस नहीं है वो एग्जाम्प्ट है ADVANCE TAX की लायबिलिटी से। अगर आप बिजनेस करते हैं और चाहे भले सीनियर सिटीजन है तो आपको भी पे करना पड़ेगा। तो ये चीज भी आपकी क्लियर हो जानी चाहिए।
अगर जो लोग प्रिजम्पटिव इनकम फॉर बिजनेस जो 44 एडी ये बिजनेस वाले जो प्रिजम्पटिव स्कीम को फॉलो करते हैं उनके लिए क्या क्या रखा है, tax payer who opted for presumptive taxation scheme under section 44 AD और 44 एडीए, उन्हें अपना Advance Tax एक इंस्टॉलमेंट में पे करना होता है, वो 15 मार्च से पहले पहले हो जाना चाहिए। They also have the option to pay all of their taxes dues by 31 March. तो यहाँ पर इनके लिए एक ही इंस्टॉलमेंट रखी हुई है, अभी हम इंस्टॉलमेंट भी आगे पढ़ेंगे। तो कुल मिलाकर मैंने यहाँ पर आपको बताया कि आप SALARIED हैं तो आपको पे करना है, बिजनेस है तो पे करना है, सीनियर सिटीजन है तो आपको केवल एग्जम्पशन जब है जब आप बिजनेस नहीं रन कर रहे हो, बिजनेस अगर आप रन कर रहे हैं तो भी आपको पे करना है, और अगर आपने प्रिजम्पटिव taxation स्कीम को ले रखा है तो आप एक इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हैं। That's it. तो ये मैंने आपको बताया who should pay. अब मैं आपको बताने वाला हूँ Due Dates क्या-क्या होती हैं इसकी। देखिए Due Dates of payment of advance tax for both individual हो या कंपनीज हो, आ, 15 जून, 15 सितंबर, 15 दिसंबर, 15 मार्च। तो पहली इंस्टॉलमेंट में 15%, फॉर एग्जांपल आपकी लाइबिलिटी 1 लाख रुपए है तो 1 लाख का 15% आप यहाँ पर जमा करा देंगे। फिर 45% इसकी कैलकुलेशन होगी। 45% में से जो आपने 15% ऑलरेडी जमा करा दिया है तो जो रिमेनिंग 30% है वो सेकंड इंस्टॉलमेंट में होगा। ऐसे थर्ड इंस्टॉलमेंट में 75% निकालेंगे, 75% में ये दोनों इंस्टॉलमेंट में से जो माइनस करने के बाद बचेगा वो होगा, और 15 मार्च का आपका 100% यहाँ पर चला जाएगा। तो 100% कैलकुलेट करने वाला ये तीनों माइनस करने के बाद जो अमाउंट आएगा वो हमें जमा करना है। तो बेसिकली ये चार इंस्टॉलमेंट हो गई, 15 जून, 15 सितंबर, 15 दिसंबर, 15 मार्च। तो ये इस तरह से हमें पे करना होता है। और मैंने आपको बताया था जो प्रिजम्पटिव taxation के लिए है, उन्होंने गवर्नमेंट ने एक वो दे रखा है कि ऑन और 15 मार्च से पहले पहले आपको 100% अपना Advance Tax Deposit कराना है। तो ये सारी मैंने Due Dates भी बता दिया आपको, किसके लिए एप्लीकेबल है ये भी बता दिया। अब थर्ड आता है कि भाई अगर हम पे नहीं करेंगे तो क्या हो सकता है। तो देखिए डिले अगर आप करते हैं Advance Tax में या पे नहीं करते तो अगर कोई सी इंस्टॉलमेंट आपकी मिस होती है तो 1% पर मंथ यहाँ पर Penalty लगती चली जाएगी। तो इस इंटरेस्ट को आप को बचाना है तो आपको Advance Tax अपना Due Dates पर पे करना पड़ेगा। Advance Tax आपको अपना Due Dates पर पे करना पड़ेगा। तो दोस्तों इसमें मैंने बेसिकली, अ, तीन वीडियो इसलिए बनाई इससे ज़्यादा लेंदी ना हो। पार्ट 1 में आपको ये चीज़ क्लियर हो जानी चाहिए कि हमने यहाँ पर जो सीखा है कि हमारे ऊपर एप्लीक, सबसे पहले आप देखेंगे एप्लीकेबल है या नहीं है, दूसरी चीज़ देखेंगे Due Dates क्या है, तीसरी चीज़ अगर हम डिले करेंगे तो इंटरेस्ट की लाइबिलिटी क्या होगी। अब मैं दूसरी वीडियो में बताऊंगा कि Advance Tax को कैसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमें Advance Tax कितना हमें जमा करना है, तो वो चीज़ हम सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों thank you for watching this video, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, नमस्कार, धन्यवाद।